कि अज़ाएं कि लड़ाई लड़ने वाले आला हजरत हल्पिंग सोसाइटी के अध्यक्ष नीदा खान को एक बार फिर से विरूत का सामना करना पड़ा है इस बार साधी समारम में पहुंची नीदा को देखकर भाज़ पर छोड़ने के नारे लगाये गए मेरे जहालते बाहर करने का मामला सुर्खियों में आया फुलिस को दी तहरीज में नीदा ने खुद और परिवार पर जान लेवा हमले का आरोब भी लगाया उत्तरा खंड विदान सवाज चुनाओं में बीजेपी के समर्थन करना मुस्लिम कारकरता को महंगा पड़ गया इसी रंजिस के चलते महले के मुस्लिम लोगों ने कारकरता और उसके परिजनों को पिटाई कर दी हलाकि मामला में दोनों पक्षों की सिकायत पर पुलिस ने दस लोगों के खिलाब केस दर्ज किया है उत्तर परदेश कानपुर के किदवई नगर की जुहिलाल कालोनी में प्रोसी ने सकील आमेद को तिर्फ इसलिए जम कर पिटा क्योंकि उसने विधान सबा चुनाओं के दोरान अपने घर की छत पर भाजपा का जंडा लगा दिया था उन्होंने बताये कि यह 2013 से भाज़ी जनता पार्टी की समर्थ तक है प्रोसी ने उन्हें धम की दी थी अगर मुसल्मानों के साथ मिलकर नहीं चलोगे तो आँखे निकालकर सिर्फ कलम कर दिया जाएगा कुसी नगर के राम कोला थाना के कट घराई गाउं में बाबर नाम के 28 बरसी युग की पीट-पीट कर हत्या कर दी गई आरोप लगा की कतित तौत्वा यूगी की अगवाई में बीजेपी का समर्थन करने को लेकर यह हत्या होई आरोप बाबर के पड़िदारों और गाउं के परढ़ान पर लगा जा रहा था जो समाजवादी पार्टी का नेता है सियम योगी ने इस हत्याकान पर दुख जागेर किया था एसो को लाहिन हाजर कर दिया गया भाजपा का सदस्यता लेने वाले मुस्लिम कारिकरताओं पर कठर पंदियां कहीं कहीं पर कहर बरबार हैं या उन लोगों को मालूम होना चाहिए कि यह देश सबका है देश कठर पंदि से नहीं समिधान और कानून से चलता है जो भी कानून तोड़ता है परसासन सक्सी से अपना काम करती है भार में कठरपन हिंदू मुस्लिम सिख हिसाई सबी के लिए गातक है